Aarogyam कार्यक्रम सुनने वाले सभी श्रोताओं को हमारा नमस्कार। मैं हूं मंदाकिनी जोशी।
और मैं हूं नवीन सिसोदिया।
नवीन, क्या हालचाल है तुम्हारे?
मंदाकिनी जी, इस गर्मी के मौसम में कैसे हाल होते हैं ये आपसे भी छुपा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
सांस ही नहीं आती इस गर्मी में और ऊपर से ये मास्क।
हाँ हाँ नवीन, इस गर्मी में सांस लेना वैसे ही मुश्किल होता है और ऊपर से कोरोना महामारी के चलते तो खुलकर सांस लेना ही जैसे हम भूल गए हैं।
बिल्कुल, तो आज इसी विषय पर बात कर लेते हैं।
बिल्कुल नवीन, बिल्कुल। आज हम बात करेंगे श्वसन रोग विशेषज्ञ Dr. Ravi Chandak से।
श्रोताओं, doctor Ravi Chandak, assistant professor, department of respiratory medicine, PBM hospital Bikaner में हैं।
डॉक्टर रवि, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मैडम।
डॉक्टर साहब, क्या होती है रेस्पिरेटरी डिजीज और ये डिजीज किस प्रकार की होती है?
पहले तो मैं बीकानेर के सभी नागरिकों का हार्दिक अभिनंदन करना चाहूँगा और ऑल इंडिया रेडियो का भी, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया बीकानेर के नागरिकों तक अपनी बात पहुँचाने का, कोविड या श्वसन रोग से संबंधित जो भी बीमारियाँ हैं या जो भी शंकाएँ हैं उन्हें दूर करने का।
जी।
तो जैसे कि नवीन जी ने बताया कि रेस्पिरेटरी डिजीज़ का, तो रेस्पिरेटरी डिजीज़ ये होती है, अपने बॉडी में सिस्टम्स हैं, जैसे कार्डियक सिस्टम है उसी तरह रेस्पिरेटरी है, उसी तरह न्यूरोलॉजिकल सिस्टम्स भी है। रेस्पिरेटरी सिस्टम में तीन चीज़ें आती है। पहली आती है श्वसन की नली, दूसरा लंग और तीसरा जो लंग को ब्लड की सप्लाई देती है वो नलियाँ।
हम्म। जी।
तो इन तीनों में से अगर किसी भी लेवल पे अगर कोई परेशानी आती है, रुकावट आती है या इन्फेक्शन होता है या जो भी दिक्कत होती है, तो उन्हें हम एक कंपाइल रूप से, एक संयुक्त रूप से रेस्पिरेटरी डिजीज़ बोलते हैं।
जी।
ये काफ़ी प्रकार के हो सकते हैं, अलग अलग लेवल पे अलग अलग, जो मैंने आपको बताया तीन लेवल, उन पे हर लेवल पे अलग अलग तरह की डिजीज़ें पाई जाती है।
हम्म।
जैसे कि श्वसन नली, श्वसन नली का हमने बहुत से लोगों को देखा है, बहुत से लोगों ने सफ़र किया है।
हम्म।
इनमें जो बहुत कॉमन बीमारियां हैं उनको हम अस्थमा और
जी।
हम्म।
सीओपीडी, ये जो बीमारियां हैं ये लंग की प्रॉपर कम होके जो लंग को नली सप्लाई करती है एयर, उसकी बीमारियां हैं। तो ये आम आदमी पूर्ण रूप से परिचित भी है अस्थमा, सीओपीडी से, ब्रोंकाइटिस से।
हम्म। हम्म।
तो ये सब बीमारियां हैं सारी, ये श्वसन की नलिका की है। आगे हम चलते हैं लंग के प्रॉपर पे।
जी। हम्म।
तो लंग पे प्रॉपर पे बहुत सारी बीमारियां होती है, जैसे न्यूमोनिया। अब न्यूमोनिया के हज़ारों रीज़न है, उन्हीं में से इस बार एक रीज़न रहा था कोविड का न्यूमोनिया।
जी।
दूसरा बहुत ही कॉमन रीज़न है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी का न्यूमोनिया। तो ये हो गया लंग का पोर्शन।
बिल्कुल।
फिर लंग कई बार सिकुड़ना स्टार्ट शुरू हो जाता है, तो उसे लंग की सिकुड़न वाली बीमारी जिसे हम आईएलडी बोलते हैं, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़, वो हो सकती है।
हम्म हम्म।
उसके अलावा जो लंग है वो कई बार फट जाता है तो उससे लंग के बाहर जो लेयर होती है उसमें हवा भर जाती है, कई बार पानी भर जाता है।
हम्म हम्म।
तो ये जो लंग की बीमारियां हैं ये लंग प्रॉपर से। तीसरी जो बीमारी आती है वो होती है जो लंग को ब्लड सप्लाई करती है उन नलियों में, उनकी इस बार बहुत कोविड में भी उनके ऊपर बहुत मंथन किया गया, क्योंकि उन नलियों में कोविड में क्लॉट्स बनने स्टार्ट हो गए थे, जिनको हम थ्रोम्बो एम्बोलिज्म बोल रहे थे।
हम्म। जी। हम्म।
और लोगों ने उसके लिए बार बार हमने डॉक्टरों ने लोगों ने डी डायमर की जांचें करवाई और करवाई। तो वो जो बीमारी है वो है जो उनको लंग को ब्लड सप्लाई देती है।
जी।
उसमें और भी बीमारियां होती है, न केवल क्लॉट होते हैं, क्लॉट के अलावा कई बार वो ब्लडिंग भी कर देती है, तो उससे मुंह से बलगम में खून आना भी स्टार्ट हो जाता है।
जी जी।
तो ये तीन तरह की लेवल की बीमारियां हैं जिन पे भी हम आज चर्चा करेंगे।
चर्चा करेंगे। जी डॉक्टर रवि, आपने बहुत अच्छी जानकारी हमें दी है कि रेस्पिरेटरी डिजीज़ क्या हैं और वाकई ये परेशानियां आम आदमी कई बार भुगतता है, लेकिन वो समझ नहीं पाता कि ये श्वास संबंधी बीमारियां हैं। तो डॉक्टर साहब, जैसे सांस की बीमारी यानी श्वसन रोग के बारे में आज हम बात कर रहे हैं, इनसे बचने के लिए हमारे जो फेफड़े हैं, जो लंग्स हैं, उन्हें स्वस्थ रखना सबसे पहली ज़रूरत है। तो इन फेफड़ों को स्वस्थ कैसे रखा जाए? और चूंकि जैसे बात हम कोविड की कर रहे हैं इन दिनों, तो कहा जा रहा है कि आपके फेफड़े सबसे मजबूत होने चाहिए, तो इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए।
बिल्कुल मंदाकिनी जी, जैसे कि prevention is better than cure, सभी को पता है कि बचाव ही उपचार है।
क्या?
तो ऐसा हो ही ना कि हमें दवाई लेनी पड़े, हमें इन तकलीफ़ों से जूझना पड़े।
जी।
तो सांस की बीमारी का जो बहुत अधिक संबंध है वो सांस की नली और फेफड़े प्रॉपर से है। तो इसके लिए हम जो कर सकते हैं वो मैं आपको भी बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ है हेल्दी न्यूट्रिशन, जिसमें कि प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा हो। सेकंड चीज़ है रेगुलर एक्सरसाइज। एक्सरसाइज दोनों होती है, एक जिसमें हम केवल सांस की एक्सरसाइज करते हैं, एरोबिक एक्सरसाइज, दूसरी जिसमें हम पूरी बॉडी की एक्सरसाइज करते हैं। दोनों ही तरह की एक्सरसाइज से फेफड़ों में रक्त का प्रवाह पूर्ण रूप से होता है। जो फेफड़े की कैपेसिटी है उसका पूर्ण यूज़, जो यूटिलाइजेशन होता है, अधिकतर हम अपने फेफड़े का 45 से 50 परसेंट ही यूज़ कर पाते हैं।
जी।
जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो जो बचा हुआ फेफड़ा आता है उसका भी यूज़ होता रहता है। नहीं तो पुराने सिद्धांत है जिस चीज़ का ज़्यादा यूज़ नहीं होता वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है।
हम्म हम्म। खत्म हो जाती है।
जी।
इसीलिए हमें रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज और बॉडी एक्सरसाइज दोनों निरंतर करनी चाहिए। तीसरा अपना कोविड से रिलेटेड हो गया, ओवरऑल पॉल्यूशन से रिलेटेड हो गया। जब कोविड नहीं था तब भी थी वो चीज़। हमें मास्क पहले भी लगाना चाहिए था और अब भी लगाना चाहिए, क्योंकि इतना ट्रैफिक हो गया है अपने बीकानेर में, पॉल्यूशन, डस्ट, बहुत से लोग इससे सेंसिटिव भी होते हैं।
बिल्कुल। जी जी। हम्म।
अस्थमा, सीओपीडी के जो पुराने पेशेंट हैं उनको नॉर्मली बिना कोविड के भी इन चीज़ों से दिक्कत होती थी।
हम्म।
तो उनको अपने घर में भी जो काम कर रहे हैं, सफाइयाँ कर रहे हैं, घर की जैसे डस्टिंग का जो भी काम हो रहा है, या कुकिंग में जो धुआं निकल रहा है, काम हो रहा है, उस वक्त भी उनको मास्क लगा के वो काम करना चाहिए।
जी। डस्ट वगैरह है। हम्म। करना चाहिए।
और कोविड ने हमें वैसे भी मास्क लगाना सिखा ही दिया है।
जी जी।
हम्म हम्म जी।
तो ये जो तीन चार चीज़ें हैं, न्यूट्रिशन और एक्सरसाइज, ये प्रिवेंटिव चीज़ें हैं जो रेगुलर ही अपने को करते रहना चाहिए ताकि लंग मजबूत रहे।
हम्म। चाहिए जी।
प्रोटीन ज़्यादा लेंगे तो ओवरऑल बॉडी की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, बॉडी की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी तो लंग अपने आप इम्यूनिटी अच्छी रहेगी।
जी।
जी डॉक्टर साहब, कोरोना संक्रमण के दौरान सांस संबंधी परेशानी जो है और फेफड़ों का संक्रमण, ये ही मुख्य लक्षण थे। पोस्ट कोविड समस्याओं में भी जो लोग आज भी श्वास संबंधी तकलीफों से गुजर रहे हैं, उन्हें आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, जैसे कि हमने देखा था कोविड की दूसरी लहर भी आ गई जो कि पहली से भी ज़्यादा घातक थी।
हम्म। खतरनाक थी।
उसमें ज़्यादा जो कॉम्प्लिकेशंस हुई वो दो ही चीज़ों से हुई, फेफड़े के न्यूमोनिया से और दूसरे जो क्लॉट होके जो अलग अलग जगह पे जा रहे थे उनसे। तो मेनली दोनों ही जगह पे, चाहे लंग में न्यूमोनिया हो चाहे क्लॉट हो, फेफड़ों में सांस लेने में दिक्कत आती है। न्यूमोनिया में जो फेफड़े का नॉर्मल जो जिन्हें हम श्वसन नली एल्वियोलाई बोलते हैं, जिससे कि हवा ऑक्सीजन जो हम लेते हैं वो ब्लड में मिक्स होता है, वहाँ पे न्यूमोनिया होने की वजह से फ्लूइड भर जाता था और पस भर जाती थी, या जो न्यूमोनिया के जो बैक्टीरिया वो भर जाते थे।
हम्म हम्म।
तो उसकी वजह से वो एरिया धीरे धीरे बढ़ते हुए बढ़ते हुए फिर हमने देखा उनको हमने सीटी स्कोर में चेंज कर दिया, जो कि हमें अच्छे से पता चले कि कितना लंग इन्वॉल्व है। तो उनमें जनरली मवाद, फ्लूइड और वायरस ये तीनों भर जाते थे।
हम्म हम्म।
तो उससे क्या होता था कि उनकी जो हवा है, और हवा में ही ऑक्सीजन है, हवा लेने की कैपेसिटी ही कम हो जाती थी।
हम्म।
कैपेसिटी कम अगर हो जाती है, हवा वो ले नहीं पाता है, तो फिर उनको अपना वर्क जो कि हवा लेने का है, हम नॉर्मली भी वर्क करते हैं हवा लेने के लिए, वो वर्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता, तो हम उसे बोलते कि इस तो बहुत सांस उठ रहा है, क्योंकि जनरली हम जब सांस लेते हैं हमें महसूस नहीं हो रहा होता कि हम सांस ले रहे हैं।
हम्म। जी।
पर जब ऐसी बीमारियां होती है जिसमें कि लंग का कैपेसिटी बहुत कम हो गई है, तब हमें एक एक सांस के लिए पूरा जोर लगाना पड़ता है, उसे हम कहते हैं कि सांस में तकलीफ़ हो रही है। उसके बाद में अगर मान लो ब्लड में क्लॉट्स हो गए, वेसल्स में क्लॉट्स हो गए, तब उसने लंग ने हवा हवा ले तो ली, लेकिन वो ब्लड वेसल तक पहुंची नहीं, ब्लड वेसल तक नहीं पहुंची तो ब्लड से बॉडी में नहीं गई जहां जाना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
तो इन दोनों ही जगह पे बहुत ज़्यादा आदमी को या जो भी पेशेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आई। उनकी जो सांस लेने की गति है जो नॉर्मल बीस के अंदर अंदर होती है, नॉर्मल पंद्रह से अट्ठारह होती है, वो तीस पैंतीस चालीस तक चली गई।
हम्म। जी।
उनको इतना एफर्ट करते हुए लेना पड़ा। फिर जो लंग में बात आई पोस्ट कोविड की, तो जो लंग डैमेज हुआ था, जिसको हमने सीटी स्कोर लिया था, सीटी सीवियरिटी स्कोर, जो लंग डैमेज हुआ था वो धीरे धीरे फाइब्रोसिस, जिसे हम कहते हैं सिकुड़ना शुरू हो जाता है।
हम्म।
तो उसकी वजह से फेफड़ा सिकुड़ने से जो कैपेसिटी कम हुई थी कोविड में, अब कोविड इम्प्रूव होने पे जो बढ़नी चाहिए थी उतनी बढ़ नहीं पाती है।
हम्म।
और लंग में धब्बे बनने स्टार्ट हो जाते हैं, तो उन्हें हम लंग फाइब्रोसिस बोलते हैं।
जी।
तो ये था लंग फाइब्रोसिस। उसके अलावा पोस्ट कोविड में न केवल लंग, लंग सबसे कॉमन ऑर्गन था, किडनी, हार्ट, ब्रेन, बच्चों में इन्फ्लामेटरी सिंड्रोम जो कि रिकवरी होने के बाद मल्टीपल इन्फ्लामेटरी सिंड्रोम कॉम्प्लिकेशंस हुई।
जी। जी जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत डिटेल में जाकर हमें ये बातें बताई कि किस तरह से कोरोना संक्रमण के दौरान सांस संबंधी परेशानियों से आम आदमी ग्रसित रहा। कोरोना से अलग हटकर हम बात अगर करते हैं थोड़ा, तो क्या होते हैं सांस संबंधी रोगों के अन्य कारण?
सांस संबंधी रोगों के काफ़ी सारे कारण हैं, जिनमें प्रथम कारण जो है वो है स्मोकिंग। सबसे जो बड़ा कारण है, चाहे लंग का कैंसर हो, चाहे अस्थमा वाले पेशेंट में उसकी वर्सनिंग हो, चाहे सीओपीडी वाले पेशेंट हो, चाहे लंग के कैंसर हो, चाहे निमोनिया तक हो, उन सब में एक बड़ा कारण होता है स्मोकिंग। तो स्मोकिंग बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है लंग के लिए, और उसी के बराबर स्मोकिंग के है लंग एयर पॉल्यूशन, जो कि अभी बीकानेर में बहुत बढ़ गया है।
जी।
तो इनकी वजह से ये मुख्य कारण है। उसके अलावा भी बहुत से कारण है, बट उनका कंट्रीब्यूशन इतना ज़्यादा नहीं है। कोरोना के अलावा जैसे बहुत सारी बीमारियां हैं, जिसमें मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताई, अस्थमा, सीओपीडी हो गई, ब्रोंकाइटिस हो गया, निमोनिया हो गया, ब्लड क्लॉट्स जो पहले भी बनते थे अब भी बन रहे हैं, बट उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत बढ़ गई कोविड की वजह से। तो ये बहुत सारी कॉमन बीमारियां हैं। उसके अलावा एक आईएलडी जो कि मैंने आपको बताया, लंग सिकुड़ रहा है, वो भी अब धीरे धीरे इंडिया के साथ साथ बीकानेर में अपने पैर पसार रहा है, जिसका अभी तक न तो कोई कारण समझ में आया है और न ही कोई इलाज है।
समझ आया
इसी की तरह निमोनिया में टीबी जो कि सबसे बड़ा कॉज है, और शायद इंडिया ही सबसे बड़ा टीबी का वाहक देश है फिर पूरे धरती पे, और सबसे ज़्यादा डेथ्स भी जो टीबी की हो रही है वो इंडिया में ही हो रही है। तो इसके अलावा भी, कोविड के अलावा भी, भी बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम है, बहुत सी बीमारियां हैं और सभी बीमारियों का अलग अलग लक्षण है।
डॉक्टर साहब, जिन रोगों की आपने बात की, श्वसन रोगों की, इनके क्या लक्षण है और श्वास संबंधी विकार होने पर उपचार किस तरह से किया जाता है?
बिल्कुल, अभी मैंने बताया जैसे कि हर बीमारी और उसके लक्षण अलग अलग हैं। बीमारी में जैसे हम देखते हैं जो बहुत कॉमन बीमारियां हैं, कोविड को अगर अपन छोड़ दें, क्योंकि कोविड के लक्षण तो हर सिस्टम में थे, हर ऑर्गन में थे, और लोगों ने इतना कहा, सुना, पढ़ा, अखबारों में, न्यूज़ चैनल पे सुना, सबको पता सा चल गया।
जी।
उसके अलावा जो मैंने बताया कि श्वसन नली के जो बहुत कॉमन बीमारी है वो है अस्थमा, और दूसरी एक जो सीओपीडी जो स्मोकर्स होते हैं उनमें अस्थमा मोस्टली हेरिडिटिकल प्रॉब्लम होती है, जो मदर फादर या फिर सम 50 परसेंट अगर उनको इन्वॉल्व है मदर फादर में से कोई एक जन, तो बच्चों में आने की 25 से 50 परसेंट संभावना होती है, और वो बहुत कॉमन भी है। इवन बीकानेर में भी सात परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन में अस्थमा पाया गया है।
और बहुत ही कॉमन है। उसके अलावा सीओपीडी का हो गया और उसके अलावा लंग कैंसर, ये काफ़ी बीमारियाँ हैं। तो इनके लक्षण बहुत कम है। श्वसन रोग से रिलेटेड लक्षण केवल पाँच छः ही हैं, जिनमें सबसे पहला है शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, मतलब सांस का उठना, दम का फूलना, ये सबसे कॉमन लक्षण है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये काम करने पे भी हो सकता है और बैठे बैठे भी हो सकता है। इसकी हमने स्केलिंग भी बना रखी है। दूसरा जो लक्षण है खांसी आना। खांसी भी अलग अलग तरह की होती है, सूखी हो सकती है, बलगम आ रहा है उसकी हो सकती है, या जैसे पहले अपन कहते थे कुकर खांसी है जो कि बार्किंग कफ बोलते हैं, वो हो सकती है।
हम्म। बिल्कुल, जी।
तीसरा जो रेस्पिरेटरी सिम्टम है वो है छाती में दर्द होना। काफ़ी सारे लोग कंप्लेन करते हैं कि इनके छाती में किसी तरफ भयंकर दर्द है।
हम्म।
तीसरा सिम्टम ये। चौथा सिम्टम जो होता है वो होता है खांसी के साथ में खून आना।
अच्छा, जी।
ये भी एक बहुत कॉमन सिम्टम है लंग का। और पांचवा जनरली जो सिम्टम है वो होता है साए साए की आवाज़ आना, जिन्हें हम वीजिंग बोलते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये बहुत कम पांच ही सिम्टम्स हैं जो कि श्वसन रोग के स्पेसिफिक हैं। अब इन पांच सिम्टम्स के आधार पे, क्योंकि श्वसन रोग और हार्ट की जो बीमारियां हैं, ये कुछ जो इनके सिम्टम्स है, सांस उठना, खांसी आना, दोनों में ओवरलैप करता है, तो इनका अलग से पहचान और उसी के हिसाब से निदान आवश्यक है। पहचान के लिए हमें अलग अलग जांच हैं, वो है तो कि कौन सी बीमारी है, ये सिम्टम आ रहा है, ये भी सिम्टम आ रहा है, तो एक सिम्टम पे दस बीमारी हो सकती है, तो उसको कैसे पृथक किया जाए कि, कि अस्थमा है, सीओपीडी है, कि हार्ट फेलियर की वजह से।
हम्म। जी।
तो ये सब अलग अलग तरीके हैं। लक्षण श्वसन से रिलेटेड पांच ही हैं। संपर्क करें।
तो इसका उपचार किस तरह से संभव है डॉक्टर साहब?
बिल्कुल, अब आपने जैसे बीमारी जो भी डायग्नोज की, जैसे अस्थमा डायग्नोज की, तो अस्थमा के लिए डायग्नोसिस के बाद उसके लिए हमने जो बेस्ट थेरेपी होती है, इनहेलर थेरेपी है, जिसे हम पंप बोला करते हैं नॉर्मल भाषा में, कैप्सूल खींचना या पंप, यही बीमारी का सीओपीडी में इलाज है।
हम्म। हम्म।
तीसरी बीमारी जैसे टीबी है जो कि बहुत कॉमन है, तो उसका इलाज है कि आप टाइमली डायग्नोज करके जितना जल्दी हो सके, जो भी छः महीने का, डेढ़ साल का, जो भी कैटेगरी के हिसाब से ट्रीटमेंट ले।
हम्म।
अगर खांसी जुकाम से न्यूमोनिया हो गया है तो न्यूमोनिया में भी लापरवाही ना बरते, क्योंकि कई बार न्यूमोनिया भी सिंपल लगता है बट वो घातक सिद्ध हो सकता है।
हम्म।
डबल न्यूमोनिया भी होता है कि एक वायरल न्यूमोनिया होता है, उस पर बैक्टीरिया का और न्यूमोनिया हो जाता है, तो वो डबल हो जाता है।
जी, नहीं हो जाता है, हाँ। जी, जी।
इसीलिए उसका टाइम से निदान करना और पहचानना सबसे बड़ी बात है।
बहुत ज़रूरी है।
फिर लंग सिकुड़ना शुरू हो गया है आजकल बीकानेर में, तो उसके लिए फिर अलग से दो तीन तरह की जो लंग सिकुड़ने की दवाई आती है, जिनका कोविड में भी बहुत यूज हुआ था, कोविड में लंग के फाइब्रोसिस को रोकने के लिए, वो
हम्म हम्म।
जी।
दवाइयाँ भी अपन दे सकते हैं।
हम्म।
ठीक है, उसके बाद में जो बड़ा बचा कैंसर, तो कैंसर की एक अलग ही अपनी दुनिया है।
हम्म हम्म।
तो ये सब जो बीमारियां हैं उनके लक्षण के हिसाब से उनका फिर अपने चिकित्सक से जाके संपर्क करके अपना इलाज कराना है, बट इग्नोर नहीं करना है।
इग्नोर नहीं करना जाकर।
हमारे बीकानेर हो चाहे इंडिया हो, जनरली हल्का सा भी कुछ सिम्टम आते हैं हम उसे वायरल मान के इग्नोर कर देते हैं।
हाँ। जी जी।
इस बार तो वायरल भी जो था वो कॉमनली कोविड ही था, ये हमेशा नहीं रहता, बट हमें चलो ठीक है दो तीन दिन का कोल्ड था, या कुछ भी सिम्टम रहा वायरल मान लिया, उससे ऊपर जाए, अगर कोई भी सिम्टम पाँच सात दिन से ऊपर जाए तो तुरंत आप चिकित्सकीय सलाह ज़रूर लें।
ज़रूर ले लीजिए। डॉक्टर रवि, जैसे कई बार हम बात करते हैं कि तीव्र श्वसन रोग भी होते हैं, है ना?
जी।
श्वसन रोग की बात तो हमने की, तो क्या है ये तीव्र श्वसन रोग? और कई बार श्वास नली के जो निचले हिस्से में संक्रमण हो जाता है, आपने इसके बारे में भी बताया भी था, ये किस तरह का संक्रमण होता है और कैसे हो जाता है?
बताया। जी, ये जनरली तीव्र जो श्वसन रोग है, ये जो श्वसन रोग के जो भी मैंने आपको बताए, इनकी हाई सीवियरिटी जब हो जाती है, जब ये घातक, इनकी सीवियरिटी जैसे माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, तीन क्लासिफिकेशन होते हैं। सीवियर में चाहे अस्थमा हो, चाहे सीओपीडी हो, चाहे निमोनिया हो, तो ये सारे विकार अगर एक स्टेज होती है उसके बाद में सब जो भी इन्फेक्शन है वो तीव्र की श्रेणी में गिने जाते हैं। तो कोई भी इन्फेक्शन तीव्र हो सकता है, उसमें हो सकता है कोविड हो, चाहे अस्थमा हो, चाहे सीओपीडी हो, चाहे लंग कैंसर हो, चाहे निमोनिया हो, चाहे ब्लड के क्लॉट्स हो, तो ये सब की कैटेगरी है, इनको सीवियर बोल सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और एक बार सीवियर में जाने के बाद हम उन्हें एक A R D S term देते हैं, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, अगर ये अचानक से हुआ है तो, ठीक है।
जी।
और मोस्टली जो तीव्र होते हैं अधिकांश अचानक से ही होते हैं। कोविड, जिसमें एक एग्जांपल कोविड भी है जो कि पाँच सात दस दिनों में हो जाता है।
जी।
जी, जी।
तो ये सब जो भी बीमारियां हैं जो कि उच्च स्तर पे जा चुकी है, जो निम्न स्तर को क्रॉस करके उच्च स्तर, उच्च सीवियरिटी में जा चुकी है, उनको हम तीव्र रोग, श्वसन रोग बोलते हैं।
हम्म।
और श्वसन नली के निचले हिस्से में जैसे कि बताया, तो उनमें जैसे बीमारियां ब्रोंकाइटिस बोल सकते हैं, अस्थमा भी उसी की बीमारी है।
हम्म।
तो ये सब जो बीमारियां हैं वो वहाँ की बीमारियां हैं। इनमें मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं, उसमें भी एक बड़ा कारण स्मोकिंग हो गया, दूसरा हो गया एलर्जिक हिस्ट्री, तीसरा हो गया जन्मजात या फैमिली हिस्ट्री, ये सब जो होती है।
हम्म। हम्म।
फोर्थ हो गया कि अपने नॉन प्रोटीन न्यूट्रिशन हो गया, और भी बहुत सारे रीज़न है। श्वसन रोग का सबसे बड़ा कारक है वो स्मोकिंग एंड पॉल्यूशन है। तो इसीलिए हम पहले भी कहते आए हैं कि पहले भी अगर आप बाहर जाएं तो मास्क ज़रूर लगाएं, और अब हम कॉमन प्रैक्टिस में ले आएँ, और इससे ही अपने निचले जो श्वसन रोग की नलियाँ हैं संक्रमण से काफ़ी हद तक बचा जा सकता है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर नॉर्मल अपन कोल्ड भी अगर होता है तो अल्टीम उसका जो भी उसका भी प्रचार जो होता है वो खांसने से, छींकने से ही होता है। अगर आपके मास्क हैं तो आपको प्रोटेक्शन नॉर्मल, ना केवल कोविड, काफ़ी सारी श्वसन की जो बीमारियां हैं उनसे मिलेगी।
मिलेगी। उनसे मिलेगा।
जी, ये सुनने में भी आया कि जैसे कोविड की वजह से सब लोगों ने मास्क पहना और उस वजह से टीबी के जो मरीज़ हैं उनमें भी कमी आई है।
बिल्कुल, इसीलिए यही रीज़न है कि हर तरह के बैक्टीरिया अल्टी जो भी बैक्टीरिया श्वसन रोग को इन्फेक्ट करेंगे उनमें अधिकांश सांस लेने के वजह से ही होंगे।
हम्म।
बहुत कम ही चीज़ें ऐसी है जो ब्लड से फेफड़े में जाती है, अधिकांश श्वसन के थ्रू ही फेफड़े में जाती है बीमारियां।
जाती है। जाती है। जी, जी।
इसीलिए अधिकांश श्वसन रोगों का प्रिवेंशन है वो है मास्क लगाना।
हम्म, मास्क लगा।
जैसे हम बात करते हैं ब्रोंकाइटिस की, न्यूमोनिया की और अस्थमा की भी बात करते हैं, तो इनमें सांस लेने में दिक्कत होती है।
हम्म। जी।
इनसे बचाव कैसे संभव है और इनका जो उपचार है वो किस तरह से होता है? क्या इनका परमानेंट इलाज जिसको हम कहते हैं?
बिल्कुल।
और दूसरा डॉक्टर साहब ये भी बताइए कि ब्रोंकाइटिस जैसे वैसे तो आपने कहा कि स्मोकिंग है या पॉल्यूशन की वजह से होता है, बच्चों में भी देखा जाता है ये।
बिल्कुल आप बिल्कुल पॉल्यूशन या बिल्कुल उनमें बच्चों में जो मेन कारण होता है वो होता है इन्फेक्टिव। उनमें जो वायरल इन्फेक्शन होते हैं, जो कि जिसमें भी अलग अलग वायरल होते हैं, उसमें एडिनो वायरस होता है, इन्फ्लुएंजा वायरस होता है, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस होता है, तो उनकी वजह से बच्चों में मोस्टली इन्फेक्शन होता है।
हम्म।
उनमें फिर अलग अलग जगह के इन्फेक्शन को हम अलग अलग बीमारी का नाम भी देते हैं। किसी को क्राउप क्राउप नाम से एक बीमारी है, किसी को एपिग्लोटाइटिस नाम से बीमारी है, तो वो सब बीमारियाँ बच्चों में होती है। उसके अलावा जैसे कि आपने कहा ब्रोंकाइटिस तो बच्चों में भी हो सकती है, स्मोक और मोस्टली जो एडल्ट्स में होती है उसका कारण पॉल्यूशन, स्मोकिंग एंड हेरिडिटरी कारण होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही निमोनिया में, निमोनिया का कारण थोड़ा अलग है, उसका कारण जो होता है वो जनरली एक से दूसरे में फैलता है निमोनिया।
हम्म।
इनका मोस्टली जो कारण होता है वो होता है बैक्टीरियल कारण होता है, और मोस्टली जो बैक्टीरिया होते हैं वो इन्वायरमेंटल बैक्टीरिया होते हैं, जो कि due to low immunity at any cause और अल्टरेशन इन जो होस्ट का जो अपने बॉडी का डिफेंस जब भी कमज़ोर पड़ जाता है तो वो जो वायरस बैक्टीरिया जो भी हैं वो हावी हो जाते हैं और वो निमोनिया बना देते हैं।
हम्म।
ऐसा ही टीबी के साथ में है कि इंडिया के 40 परसेंट पॉपुलेशन में टीबी के बैक्टीरिया हैं, 40 परसेंट पॉपुलेशन में, बट वो एक्टिव क्यों नहीं हो पा रहे हैं?
हम्म। हम्म।
क्योंकि जब तक इम्यूनिटी अच्छी है तब तक वो एक्टिव नहीं हो पाते हैं।
जी, जी।
अस्थमा का थोड़ा मिलता जुलता ही है, बट अस्थमा का पूरा 100 परसेंट क्योर मुश्किल है, क्योंकि ये जो एलर्जिक बीमारी है
जी।
हम्म।
और एलर्जिक बीमारी का पहले कारण पता करना, उसके बाद में उस कारण को पूर्ण रूप से हटाना, अधिकांश समय जो कारण होते हैं वो मल्टीपल होते हैं और वो इन्वायरमेंटल जैसे मौसम बदलना हुआ, धूल मिट्टी का हुआ, हाउस डस्ट का हुआ, ठीक है, और एनी फूड का हुआ, तो उन सबसे बच पाना बहुत बार मुश्किल होता है।
हम्म। बिल्कुल।
और बॉडी जो होती है वो हाइपर एक्टिव हो जाती है उन सब चीज़ों के लिए, एक्टिव से भी हाइपर एक्टिव, और जैसे ही वो हाइपर एक्टिव होती है वो ज़्यादा जो पदार्थ होते हैं बॉडी में प्रोटेक्टिव पदार्थ वो ज़्यादा मात्रा में छोड़ देते हैं, तो प्रोटेक्टिव पदार्थ भी ज़्यादा मात्रा में छोड़ने से वो अस्थमा घातक हो जाती है।
हम्म। में कन्वर्ट हो जाए।
इसलिए इनका पूरा सौ परसेंट क्योर नहीं है, क्योंकि हम उस चीज़ को आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाते अधिकांश टाइम कि वो किससे एलर्जी है।
नहीं कर पाते। जी, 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 जी।
बट इसका भी कंट्रोल बिल्कुल संभव है और उसके लिए आप अपने चिकित्सक से संपर्क कर सकते हैं।
कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, अभी डेल्टा वेरिएंट ने पूरी दुनिया में एक चिंता को बढ़ा दिया है, पूरी दुनिया भयभीत है कि डेल्टा वेरिएंट आ गया है। तो क्या है ये डेल्टा वेरिएंट, हम जानना चाहेंगे। और क्या डेल्टा वेरिएंट महामारी की तीसरी लहर का बड़ा कारण बन सकता है? और ये भी जानना चाहेंगे कि डेल्टा वेरिएंट से पीड़ित रोगी के क्या लक्षण हैं, क्या इसमें भी श्वास संबंधी समस्याएं प्रमुख हैं?
जी, जैसे कि आपने कहा डेल्टा वेरिएंट, और डेल्टा वेरिएंट लगभग जो बीकानेर में भी अभी रिपोर्ट हुए हैं वो लगभग जो सैंपल लिए गए थे वो एक से डेढ़ महीने पुराने सैंपल्स हैं, जो मई मई महीने के सैंपल्स हैं जिनमें अभी
हम्म।
जी।
डेल्टा वेरिएंट आ रहे हैं।
जी।
पहचान उनकी अब हम कर पाए हैं क्योंकि हमारे यहाँ पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था। वो पुणे की लैब में गए, वहाँ से उन्हें पता चला, बट वो सैंपल बहुत पुराना था, मे बी वो आ गया हो या कुछ कुछ एरिया में सर्कुलेट अभी भी हो रहा हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो कि डेल्टा वेरिएंट खोजा था उसका भी जो कोविड का B one point six five seven point two करके ऐसे इनके वेरिएंट्स होते हैं।
हम्म।
तो ये वेरिएंट्स पहले भी था, अभी ये डेल्टा तो पहले भी था, अभी डेल्टा प्लस तक आ रहे हैं वेरिएंट्स, तो उनमें भी और म्यूटेशंस हो रहे हैं।
हम्म।
तो वायरल जो है, चाहे कोविड हो चाहे इन्फ्लुएंजा वायरल, इनमें म्यूटेशन होते रहते हैं और हर बार म्यूटेशन के बाद में इनमें कुछ परिवर्तन होते हैं, उनसे अधिकांशतः इनकी या तो संक्रामकता बढ़ जाती है या इनकी दो घातकता होती है, रोग को ज़्यादा सीवियर करने की, वो दोनों बढ़ सकती है।
जी। हम्म। हम्म।
कई बार जो ये म्यूटेशंस होते हैं ये इम्यूनिटी को बाईपास कर जाते हैं, जैसे कि वैक्सीन लगा है, एंटीबॉडी बनी कि नहीं। कहीं जैसे डेल्टा प्लस वेरिएंट है या डेल्टा का जो वेरिएंट है, इनमें कई जगह पे वैक्सीन लगने के बाद भी हो रहा है, क्योंकि जो वैक्सीन के बाद इम्यूनिटी हो रही है पन, अपनी बॉडी में, उनको ये चकमा दे रहे हैं।
हम्म।
इस वजह से ये थोड़े ज़्यादा अभी तक घातक सिद्ध तो नहीं हुए हैं, बट ज़्यादा संक्रामक ज़रूर सिद्ध हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और ये लगभग 30 से 40 परसेंट ज़्यादा संक्रामक है जो नॉर्मल पिछला वेरिएंट था। हालांकि हमें पिछले वेरिएंट्स के पता नहीं है, इसलिए हम नहीं पता कि पिछला कौन सा वेरिएंट था बीकानेर में जो सर्कुलेट हो रहा था, बट अभी जो वेरिएंट है डेल्टा और डेल्टा प्लस है, बट इससे भी घबराने की इतनी दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जो सिम्टम पिछले कोविड में हुए थे, जैसे कि वही सारे सांस खांसी की दिक्कत, स्मेल का लॉस, उसके अलावा बॉडी वीकनेस, पेन, ऑलमोस्ट सारे सिम्टम वही होंगे।
हम्म। वही, वही, जी, जी।
सिम्टम के आधार पर हम डेल्टा या डेल्टा प्लस या अदर वेरिएंट्स को पहचान पाना पॉसिबल नहीं है। और नो डाउट तीसरी अगर महामारी अगर इसी तरह हम जैसे देख रहे हैं, जब से ये लॉकडाउन ख़त्म हुआ है, लोगों ने मास्क का उपयोग फिर कम कर दिया है, ट्रैफिक हो चाहे लोग घूम रहे हो चाहे मार्केट हो, सब वापस खुल गए हैं, तो लोगों ने बहुत ज़्यादा लापरवाही की है, तो हो सकता है तीसरी वेव फिर एक दो महीने में ही आ जाए, जो कि नहीं आनी चाहिए थी।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल सर। हम्म। हम्म।
नो डाउट चाहे आप वैक्सीन लेंगे उससे प्रोटेक्शन बहुत अच्छा मिलेगा, बट अभी तक इतना वैक्सीनेशन हो नहीं पाया है कि एक हर्ड इम्यूनिटी है वो बन पाए।
जी।
तो अभी भी हमें मास्क और डिस्टेंसिंग जितना हो सके, पॉसिबल हो सके, वो ध्यान रखना होगा।
हम्म, हम्म।
और तीसरी महामारी का एक कारण बन सकता है डेल्टा वेरिएंट, अगर अभी हम सचेत नहीं रहे तो।
नहीं हुए तो जी।
जी जी डॉक्टर साहब, डेल्टा वेरिएंट की आप, अपन ने बात की अभी, तो डेल्टा वेरिएंट की बीकानेर में आज की तारीख में क्या स्थिति है और पीबीएम हॉस्पिटल में इस संक्रमण के उपचार की क्या व्यवस्था की गई है?
बिल्कुल जी बिल्कुल।
दूसरी बात हम पूछना चाहेंगे, क्या डेल्टा वेरिएंट से ग्रसित मरीज का इलाज का अलग तरीका है? इनके ठीक होने की संभावनाएं कितनी हैं?
नहीं, बिल्कुल, ये डेल्टा वेरिएंट और जो पुराने वेरिएंट्स थे इनकी उपचार की पूर्ण व्यवस्था अपने बीकानेर पीबीएम में है। और ये वेरिएंट केवल संक्रामक ज़्यादा है, अभी तक ये घातक ज़्यादा है ऐसा प्रूव हम कर नहीं पाए। ये संक्रामक ज़्यादा है तो ये एक से दूसरे में फैलेगा जल्दी, बट वो फैलने के बाद कितना घातक होगा ये अभी फ़िलहाल बीकानेर में हम स्टडी नहीं कर पाए हैं, क्योंकि बीकानेर में अभी तक जब से ये वेरिएंट्स मिले हैं बहुत कम केसेज आ रहे हैं और रिपोर्टिंग और जनरली सिम्टम्स भी बहुत से लोगों के है ही नहीं।
हम्म। हम्म।
और जो पेशेंट फर्स्ट डायग्नोज हुई थी वो भी एसिम्टोमेटिक पेशेंट थी जो डेल्टा वेरिएंट में डायग्नोज हुई थी।
हम्म। हम्म।
तो इसकी संक्रामकता ज़्यादा है, घातकता का अभी अंदाज़ा हम नहीं लगा सकते हैं और ट्रीटमेंट पूर्ण रूप से बीकानेर में उपलब्ध है और इनका ट्रीटमेंट और पिछला जो ट्रीटमेंट था उसमें कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, वो कुल मिला के सेम ही ट्रीटमेंट चलेगा।
नहीं है। जी जी।
डॉक्टर साहब, आप श्वसन रोग विशेषज्ञ हैं, मास्क का प्रयोग हम कर रहे हैं और ये बहुत ज़रूरी भी है। क्या मास्क के निरंतर उपयोग से श्वास संबंधी समस्याएं आ सकती हैं?
इसमें डिपेंड करता है हम लोगों पे कि मास्क कैसे यूज़ कर रहे हैं, उसको वापस क्लीन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो पर से मास्क से अगर अपन कहें, केवल मास्क लगाने से अगर हम हैवी एक्सरसाइज और कुछ करते हैं तो ज़रूर थोड़ा सांस में हमें ट्रबल होती है, उसके अलावा आपको कोई ट्रबल नहीं होगी अनटिल अनलेस कि जो मास्क का जो मटेरियल है उनसे हम एलर्जिक ना हो।
हम्म।
अगर हम एलर्जिक नहीं हैं मास्क के मटेरियल से तो मास्क से कोई नुकसान नहीं होता है।
नहीं होगा। जी।
बिल्कुल, तो हमें मास्क लगाना ही है। उसके अलावा जैसे कि अपन ने ये कहा कि मास्क के प्रयोग से बीमारी बीमारी तभी हो सकती है जब हम उसका डर्टी मास्क का बार बार यूज़ करें, उसे प्रॉपरली क्लीन ना करें, तो उन पे कई बार जो बैक्टीरिया वायरस चिपक जाते हैं और उन्हीं को हम दोबारा इन्हेल कर लेते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो या कई बार जैसे पेशेंट का आपस में मास्क लोग चेंज कर लेते हैं घर में, किसी एक को अगर मान लो कोई संक्रामक बीमारी है तो वो दूसरे को भी जा सकती है, जो कि श्वसन।
चेंज कर लेते हैं। जी। हम्म।
अदरवाइज अगर ये अगर हम प्रॉपर क्लीन रखें, हाइजीन मेंटेन रखें, तो मास्क से किसी भी तरह की कोई नुकसान अनटिल की एलर्जिक नहीं है उस मास्क के पदार्थ से, वो जो जिससे मास्क बना है, कोई
जी जी।
जी।
नुकसान नहीं होगा।
जी। तो डॉक्टर साहब, एक बहुत बड़ा भ्रम आपने दूर किया है, क्योंकि अक्सर ये बात सभी के मन में हो रही है कि हम लगातार सात आठ घंटे मास्क लगाकर नौकरी भी करने निकल रहे हैं और यहाँ तक कि अब तो बच्चे भी मास्क पहन रहे हैं।
जी बिल्कुल।
तो एक प्रश्न माता-पिता के मन में आता है कि बचपन से अगर इनको मास्क पहना देंगे तो इनकी इम्यूनिटी का क्या होगा या इनको कोई नुकसान तो नहीं होगा, इनका भविष्य कैसा होगा?
जी बिल्कुल। नहीं नहीं नहीं, उसमें कोई नुकसान नहीं होगा, उल्टा उनको प्रोटेक्शन ही होगी। जिन जिन के एलर्जिक हैं, जिन जिन को अस्थमा है, इवन अगर बच्चे मास्क पहनेंगे, कई बार बच्चों के घर में टीबी या अदर बीमारी के पेशेंट्स होते हैं, उनसे बच्चे संक्रमित हो जाते हैं, तो एक बच्चे से दूसरे बच्चे में संक्रमण की संभावना बहुत होती है। जैसे चाहे वाहन में हो, चाहे कहीं पे भी हो, अगर बच्चे आपस में खेलते हैं तो उस टाइम वो इतना ध्यान नहीं रखते हैं।
हम्म।
तो ये जो फैलता है टीबी और ये या संक्रामक बीमारियाँ होती है, जब सीज़न आती है तो आपने देखा होगा काफ़ी सारे बच्चे एक साथ बीमार पड़ते हैं। उनका रीज़न यही होता है कि जो बीमारी है वो सांस से जो जनरली छींक है, जुकाम है, ये फैलती है।
हम्म हम्म।
अगर आप मास्क लगाएंगे तो आप उनसे बच पाएंगे, उनसे नुकसान की संभावना बहुत नहीं के बराबर है।
तो उसे बचाव संभव होगा। जी। तो एक अच्छी बात हमने जानी नवीन कि मास्क के प्रयोग से हमें डरना नहीं है, बल्कि बराबर मास्क का प्रयोग करते रहना है।
जी।
कोरोना के समय में बीकानेर के लोगों को डॉक्टर साहब आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, संदेश जो पहले भी लोगों ने दिए हैं, संदेश तो वही है, बस उसकी पालना ज़रूरी है।
जी।
संदेश में यही है कि अभी भी कोविड कम हुआ है, ख़त्म नहीं हुआ है। हमें अभी भी इससे थोड़ा संभल के रहना है, डरना भी नहीं है और ऐसा भी नहीं हो कि बिन सारा खौफ ही ख़त्म हो जाए।
हम्म।
एक स्तर का डर हमें अभी भी कायम रखना है जिससे कि हम बच सकें।
हम्म।
मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग, हैंड सैनिटाइजेशन जो कि लगभग पिछले एक सवा साल से सब चैनल्स पे हो, चाहे टीवी पे हो, चाहे हर आदमी हो, चाहे every doctors, every staff, everywhere कि ये तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, वो आगे भी हमें ध्यान रखनी है अनटिल कि अनलेस हम प्रॉपर वैक्सीनेशन, और वैक्सीनेशन के बाद भी हमें नहीं पता है कि ये वैक्सीनेशन के बाद भी बीमारी पूरी ख़त्म होगी, तो हमें थोड़ा अभी धैर्य रखना होगा, कुछ समय और ये चीज़ें फॉलो करनी होगी।
हम्म।
Dr. Ravi Chandak, आपने श्वास संबंधी समस्याओं पर बहुत महत्वपूर्ण बातचीत की, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
श्रोताओं, ये थे Dr. Ravi Chandak, assistant professor, department of respiratory medicine, PBM hospital Bikaner. तो डॉक्टर साहब, आपका पुनः बहुत बहुत आभार, आपने अपना महत्वपूर्ण समय हमें दिया स्टूडियो में आकर और बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां हमारे श्रोताओं को दी।
धन्यवाद मैडम, धन्यवाद।
तो नवीन, डॉक्टर साहब से इस बातचीत के बाद तो तुम खुलकर सांस लेते नजर आ रहे हो।
<laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, आप भी कुछ रिलैक्स नज़र आ रही हैं।
<laughs> बिल्कुल नवीन, मैं बिल्कुल रिलैक्स हो गई हूँ, डॉक्टर साहब की बातों से बहुत संबल मिला है, लेकिन हाँ, घड़ी की सुइयां परेशान दिख रही हैं।
जी बिल्कुल, Aarogyam का समय जो समाप्त हो गया है
हम्म, तो Aarogyam से मंदाकिनी जोशी
और नवीन सिसोदिया को दे आज्ञा।
नमस्कार।
नमस्कार।